देखे सबसे पहले तो मैं मानता हूँ कि एक जिन्मेदार एक पार्टी ये नाते हैं कानूं का सहीयोग देना चाहिए था इस सारा जो मामला है कि कहीं न कहीं कौट ने रजिस्टर की हुई F.I.R. के बेजिस पर चला है मगर हरोज वो प्रदसन करते हैं जहां तक आज का सवाल जो आपने स्पेसिफिक मुझे पूछा है मेरा स्पष्ट मानना है कि कॉंग्रेस ने इसमें हीडन तरीके से अपनी एपिस्मेंट की पॉलिसी को आगे बढ़ाया है आज E.D. ने किसी भी प्रकार करण ना किसी को तलब किया है ना पुश्टाच की है ना कोई रेड हुई है कुछ नहीं हुआ है और अचानक ही कॉंग्रेस ने आज यह कारेकरम दिया विरोध का मैं तो समझ ही नहीं सकता विरोध का कारेकरम क्यों आज दिया गया है और हरोत जब विरोत के कारेकरम होते थे तो अपने अपने ध्रेस में होते थे आज सभी के सभी लोग काले कपड़े पहन कर करें मैं मानता हूँ कि आज ही के दिन इस देश के प्रजानमंतरी स्री नरेंडर मोदी जी ने राम जन्व मुवी का सिलान्यास किया था साड़े 500 साल पुरान ये समस्या का बहुत सांती पूर्ण तरीके से समाधान निकला था और कहीं पर भी देश में ना दंगा हुआ था ना हिंसा हुई थी और सांतिपूर तरीके से करोडो करोडो लोगों की स्रद्धा को परवान चड़ाने का काम इस देश के प्रधान मंत्री ने किया था कॉंग्रेस ने आज का दिन इसी लिए विरोध के लिए और विशेश कर काले कपड़ों में विरोध के लिए सिलेक किया है कि वो एक subtle message देना चाहते हैं कि हम राम जौन्वभुमी के सिला नयास का विरोध करते हैं और अपनी तुरुष्टी करण की निती को वो आगे बढ़ाना चाहते और मैं तो यही कहना चाहूंगा कि तुरुष्टी करण की निती ना देश के लिए अच्छी है ना कॉंग्रेस के लिए अच्छी है तुरुष्टी करण की निती के चलते ही आज कॉंग्रेस जी स्तिती में है वो स्तिती में दिखाई बढ़ाई और जहां तक E.D. का सवाल है सभी ने देश के कानून की व्योस्ता का सनमान करना चाहिए और सभी और सही हुक करना चाहिए धन्यज़ृष्टी को आगे करता है जबजब मौधी डरता है जब जब मौधी डरता है पुलिस को आगे करता है